Hello students, welcome back. आज हम लोग बात करेंगे meaning and definition of human resource management, importance of human resource management के बारे में। सबसे पहले समझेंगे एचआरएम होता क्या है। एचआरएम का फुल फॉर्म होता है ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट। यहाँ पे सारी टेक्निक्स हम लगाते हैं ह्यूमन रिसोर्स को कितने बेटर तरीके से हम मैनेज कर सकते हैं। तो ये सारा काम ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के अंतर्गत होता है। ठीक है, जो भी हमारे यहाँ एम्प्लॉयज़ वर्क कर रहे हैं उनको कितना बेटर तरीके से आप वर्क करा सकते हैं, उनको कितना बेटर तरीके से आप उनसे उनको मैनेज कर सकते हो, यही हम लोग पढ़ते हैं एचआरएम में। तो यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है meaning. HRM means the management of human resource, it serves as a nervous system of an organization. तो एचआरएम को नर्वस सिस्टम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन क्यों बोलते हैं? क्योंकि सिंपल सी बात है, कंपनी में जो लोग वर्क करते हैं वो एम्प्लॉयज़ ही वर्क करते हैं, ठीक है, इंसान ही वर्क करते हैं, तो वो एक तरीके के नर्वस सिस्टम की तरह काम करते हैं। उनके काम से ही सारा काम चलता है। जो भी एम्प्लॉयज़ काम कंपनी में कर रहे हैं उसके वजह से ही कंपनी चलती है, इसीलिए एम्प्लॉयज़ को नर्वस सिस्टम भी कहा जाता है। तो ये हो गया आपका Meaning of HRM। अब पढ़ेंगे Definition of HRM। क्या है definition? HRM is planning, organizing, directing and controlling of procurement development. अब देखिए यहाँ पे क्या बता रहा है, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में हम लोग प्लानिंग करते हैं, चीज़ों को ऑर्गेनाइज करते हैं, directing, controlling and procurement, development, compensation, integration, maintenance and reproduction of human resources at the end of that individual orient organizational and the societal objective of the accomplish. इसका मतलब क्या हुआ, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में हम ह्यूमन रिसोर्स के बारे में प्लानिंग करते हैं, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन के बारे में प्लानिंग मत लिख दीजिएगा, यहाँ पे आपका ह्यूमन रिसोर्स रिलेटेड पूरा सब्जेक्ट है। तो ह्यूमन रिसोर्सेज के लिए आप प्लानिंग करते हैं, उनको ऑर्गेनाइज करते हैं, उनको डायरेक्ट करते हैं, उनको कंट्रोल करते हैं। Plus controlling of the procurement, क्या उनको किस तरीके से कंट्रोल करना है, ठीक है, कैसे उनका डेवलपमेंट करना है, कितना उनको पैसा देना है, कैसे उनको मेंटेन करना है, ठीक है, और कैसे उनसे काम करवाना है, और प्लस वो ये सब काम करते हुए अपने जो ऑब्जेक्टिव्स हैं उनके भी ऑब्जेक्टिव पूरे हो जाए और हमारे भी ऑब्जेक्टिव पूरे हो जाएं। ठीक है, देखिए जब भी कंपनी में हम किसी भी बंदे से काम करवाते हैं तो वहाँ पे विन विन सिचुएशन होता है, तभी एक एम्प्लॉय ज़्यादा लंबे समय तक काम करता है। ठीक है, कोई इंडिविजुअल अगर किसी कंपनी में काम कर रहा है बड़ा दुखी है कि सैलरी नहीं मिल रही है, या फिर आ, लोग हमसे अच्छे से बात नहीं करते, लोग मेरी रिस्पेक्ट नहीं करते, तो वो तभी तक काम करेगा जब तक बंदा मजबूर है। जैसे ही उसको कोई नया जॉब मिलेगा वो जॉब छोड़ के चला जाएगा। तो एचआर का काम क्या होता है, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट को मैनेज करने वाला जो एम्प्लॉय होता है उसको एचआर कहते हैं, ह्यूमन रिसोर्स। ठीक है, तो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर जो होता है उसका काम क्या होता है कि वो सारे एम्प्लॉयज़ को इस तरीके से कंट्रोल करके, इस तरीके से वेल तरीके से उनसे काम करवाए कि उनको काम करने में बुरा भी ना लगे, ठीक है, और उनके खुद के भी ऑब्जेक्टिव्स पूरे हों, ठीक है, और साथ ही साथ ऑर्गेनाइजेशन के भी ऑब्जेक्टिव पूरे हों। तो जितनी भी बड़ी कंपनी होती है उनके पास सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है, ह्यूमन रिसोर्स को रोक के रखने का। वो ह्यूमन को रख तो रख लेते हैं, एम्प्लॉयज़ को रख तो लेते हैं, लेकिन एम्प्लॉयज़ लंबे समय तक उनके यहाँ काम नहीं करते। फिर लोग कहते हैं कि भाई प्राइवेट कंपनी में लोग टिकते नहीं हैं। तो यहाँ पे लोगों की दिक्कत नहीं है, यहाँ दिक्कत होती है कि लोग एचआर मैनेजर को हायर ही नहीं करते, उनको लगता है कि कंपनी ऐसे ही चल जाएगी। लेकिन आज के टाइम में एचआर की बहुत बड़ी ज़रूरत है, ठीक है। यही लोग होते हैं जो एम्प्लॉयज़ को रिटेन कराते हैं, लंबे समय तक एम्प्लॉय को रोक के रखते हैं। अब आते हैं इम्पोर्टेंस ऑफ एचआरएम। क्या इंपॉर्टेंस है एचआरएम का, अब उसको हम लोग और डीप पढ़ेंगे। तो टोटल चार हेड्स में हम लोग पढ़ेंगे। पहला पढ़ेंगे इंटरप्राइज के हेड से, फिर उसके बाद प्रोफेशनल सिग्निफिकेंस, फिर social significance and national significance. आप देख रहे हैं कितने इंपॉर्टेंस है एचआरएम के, कि एचआरएम का क्या क्या महत्व है। तो पहला है significance, significance of an enterprise. तो इंटरप्राइज पॉइंट ऑफ व्यू से क्या सिग्निफिकेंस है? पहला है utilising effectively the available human resource. तो इंटरप्राइज के पॉइंट ऑफ व्यू से बेटर क्या होता है, अगर आप एचआरएम अपने यहाँ इस्टेब्लिश करते हैं, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर अपने यहाँ बैठाते हैं, तो उसका आपको फ़ायदा ये मिलता है कि जो आपके अवेलेबल रिसोर्स हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बहुत महंगे एम्प्लॉयज़ हायर कर लीजिए, जो अवेलेबल रिसोर्स हैं उनसे काम करने का तरीका एचआर को आता है कि कैसे उनसे काम करवाना है। तो ये बहुत बड़ी बात होती है, आपको कोई नई हायरिंग करने के लिए नहीं कहा जा रहा है, जो आपके पास रिसोर्सेज पहले से ही हैं उनसे अगर कोई अच्छा काम करा सकता है तो वो एचआर होता है। तो इसीलिए कंपनियाँ एचआरएम पे बहुत ज़्यादा फोकस करती हैं। उसके बाद है developing the necessary skill and right attitude. तो एचआरएम के होने से होता क्या है कि जो हमारे एचआर होता है वो हर एक एम्प्लॉय को स्क्रीन करता रहता है, वो उनसे बात करता रहता है, उनको देखता रहता है और उनसे उनके अंदर की चीज़ों को समझता रहता है और साथ ही साथ उनको ट्रेनिंग भी देता रहता है। समय समय पर उसको लगता है कि हाँ इस एम्प्लॉय को ट्रेनिंग की ज़रूरत है, इसका एटीट्यूड बड़ा निगेटिव हो गया है, तो उसको ट्रेनिंग भी देता है। उससे फ़ायदा क्या होता है कि जो कंपनी में जो एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं उनके एटीट्यूड सही हो जाते हैं। तो अगर आपका एटीट्यूड सही हो जाता है तो आप कंपनी के लिए बहुत ही अच्छा परफॉर्म करते हैं, ठीक है। अगर आपका एटीट्यूड कंपनी को लेकर पॉजिटिव नहीं है या आपका एटीट्यूड कंपनी को लेकर अच्छा नहीं है तो लाख कंपनी प्रेशर करते हैं, आप अच्छा काम नहीं कर पाओगे, आप उतना ही करोगे जितना मजबूरी में आप कर सकते हो। लेकिन अगर आपका एटीट्यूड कंपनी के थ्रू अच्छा है, ठीक है, अगर आपकी सोच, आपका एटीट्यूड कंपनी की तरफ पॉजिटिव है तो ऑटोमेटिक आप अपना बेस्ट दोगे। अगर आप अपना बेस्ट दोगे तो कंपनी भी अच्छा प्रॉफिट अर्न करेगी। तो ये चीज़ें समझती हैं बड़ी कंपनियां, इसीलिए वो एचआर को हायर करती हैं, ताकि उनके एंटरप्राइज में जो लोग वर्क कर रहे हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्टिव हों, ज़्यादा से ज़्यादा रिजल्ट्स दें। क्लियर है?
नेक्स्ट आते हैं professional significance. Provides maximum opportunities for the personal development of an each employee. अब जो एचआर होता है पढ़ा लिखा तो होता ही है, ठीक है, लेकिन उसके अंदर एक अच्छी क्वालिटी कह लीजिए या फिर उसका जॉब प्रोफाइल कह लीजिए, उसका ये भी होता है कि वो कंपनी के डेवलपमेंट के बारे में तो सोचता ही है, साथ ही साथ एम्प्लॉय के डेवलपमेंट के बारे में सोचता है। एम्प्लॉय के डेवलपमेंट के बारे में सोचने में फ़ायदा क्या होता है, एम्प्लॉय लंबे समय तक आपकी कंपनी में टिक जाता है। एम्प्लॉय का डेवलपमेंट का मतलब कि वो एम्प्लॉय को एजुकेट भी करता है। अगर उसको लगता है कि ये एम्प्लॉय इस चीज़ में बेटर है, इसको ये कोर्स करा दे तो ये और अच्छा काम करेगा, तो एम्प्लॉय के मन में भी आता है यार कंपनी कितनी अच्छी है, मुझे ये सब कोर्सेज फ्री में करा रही है, सैलरी भी दे रही है, तो अब तो मैं यहीं रहूँगा, ठीक है। तो एम्प्लॉय के अंदर एक मतलब फीलिंग आने लगती है कि उसको लगता है उसकी खुद की कंपनी है। तो ये फीलिंग जनरेट करने वाला जो बंदा होता है वो एचआर होता है। वो जनरेट करता है फीलिंग कि हाँ अब इसी कंपनी में वर्क करना है। वो कैसे? उस पर्टिकुलर एम्प्लॉय का डेवलपमेंट करा के। देखिए बड़ी बड़ी बातें करने तो कुछ नहीं होता, जब आप सही में किसी के लाइफ को टच करते हैं, सही में किसी को आप डेवलपमेंट करते हैं, सही में किसी का आप फ़ायदा करते हैं, तो वो लोग आपके साथ हमेशा होते हैं। तो वही काम पे एचआर करता है। उसके बाद है एलोकेटिंग वर्क प्रॉपरली। जितने भी वर्क्स होते हैं एचआर सही तरीके से एलोकेट करता है। एलोकेटिंग वर्क प्रॉपरली का मतलब यहाँ पे मेन क्या है, right people at right job, ठीक है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। आप अपने मन से किसी को भी उठा के कहीं पे भी रख दो तो वो अच्छा परफॉर्म नहीं करेगा, लेकिन एचआर क्या करता है, पहले आपको समझता है कि आप किस चीज़ में अच्छे हो, आपको ट्रेनिंग देता है, फिर देखता है कि आपकी एबिलिटी किसमें है, फिर वो वर्क आपको देता है। तो उससे फ़ायदा क्या होता है, आपको कम एफर्ट में आप ज़्यादा अच्छा काम कर लेते हो और आप सबसे अच्छा परफॉर्म करते हो। तो ये सब चीज़ें समझने के लिए भी एक बंदा होना चाहिए ना, इसीलिए एचआर पढ़ाया जाता है कि एचआर बहुत इंपॉर्टेंट होता है एक कंपनी के ग्रोथ के लिए। अब आते हैं सोशल सिग्निफिकेंस। तो सोसाइटी के लिए कैसे वो अच्छा हो गया एचआरएम, एचआर मैनेजर का काम सोसाइटी के लिए कैसे अच्छा है। तो पहला है प्रोवाइड प्रोवाइड सूटेबल एम्प्लॉयमेंट। तो बेस्ट चीज़ एचआर मैनेजर की क्या होती है, ये लोग हमेशा एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ भी जनरेट करते रहते हैं। इनको लगता है कि नई कंपनी में अगर एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत है तो ये एम्प्लॉयज़ के ऊपर ओवर बर्डन नहीं करते। आप देखोगे छोटी कंपनियाँ में क्या करते हैं, एक ही एम्प्लॉय को सारा काम कराते हैं। एम्प्लॉय काम करते करते मतलब अब कंपनी छोड़ के भाग ही जाता है। वो सोचता है कि भाई कहीं का नौकरी मिल जाए तुरंत निकल जाए, ठीक है। उसके अंदर ये सब चीज़ें फीलिंग्स आती रहती हैं। लेकिन बड़ी कंपनी में ऐसी फीलिंग नहीं आती। क्यों? क्योंकि वो ओवर बर्डन नहीं होते, वो खुश होते हैं काम से अपने। ये कैसे होता है? एचआर जो होता है वो काम को सही आ, मतलब साइज़ का काम देता है कि चलो भाई तुम इतना काम करो जिसमें आप जितना काम करके आप खुश हो, ठीक है, जितना आप काम मन से करो, हंड्रेड परसेंट अपना दो, तो एचआर आपको वही काम देता है। तो इससे होता क्या है कि अगर कंपनी को और एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत है तो कंपनीज हायर भी करती हैं, ठीक है। तो बड़ी कंपनी में आप देखोगे नंबर ऑफ़ एम्प्लॉय भी ज़्यादा होते हैं और कंपनी का प्रॉफिट भी ज़्यादा होता है। छोटी कंपनी का क्या सोच होता है कि ज़्यादा एम्प्लॉय रख लेंगे कहाँ से पैसा देंगे, ठीक है, क्योंकि उनके पास एचआर तो होता नहीं है मैनेज करने के लिए, तो वो बेचारे सैलरी के पीछे ही परेशान रहते हैं। लेकिन बड़ी कंपनी क्या करती है, एम्प्लॉयज़ हायर करती रहती है और उनसे पैसा कमाती रहती है, क्योंकि जो उनका एचआर होता है सबसे काम करवा लेता है। नेक्स्ट है eliminating the waste of human resources. अब बेस्ट चीज़ क्या है कि कोई भी ह्यूमन रिसोर्स वेस्ट नहीं होने देता एचआर, उससे कोई ना कोई काम पे उसको लगा देता है और जो कंपनी के लिए प्रोडक्टिव हो। ठीक है, कोई एम्प्लॉय लगता है कि हाँ ये बंदा सेल्स में काम नहीं कर पा रहा है, तो कंपनी का एचआर उसको कंपनी से बाहर नहीं निकालेगा। वो क्या करेगा, सेल्स में अच्छा नहीं है तो हो सकता है ऑपरेशंस में अच्छा हो, हो सकता है कंप्यूटर का काम अच्छा करता हो। ठीक है, तो कोई ना कोई काम में उसको लगा देता है। तो जब आप आ, हर एक रिसोर्स को सही तरीके से यूटिलाइज़ करते हो, सही तरीके से आप एलोकेट करते हो, तो सोसाइटी में बेरोजगारी नहीं होती। छोटी कंपनियों में क्या होता है, आप गए काम करने, आप काम नहीं कर पा रहे, आपको भगा दिया, आप अनएम्प्लॉयड हो गए। लेकिन बड़ी कंपनी में क्या होता है, आपको पर्टिकुलर ट्रेनिंग दी जाती है कि चलो कोई नहीं, ये काम नहीं कर पा रहे तो ये काम करो, तो आप कहीं ना कहीं सेट हो जाते हो। तो उससे आ, होता क्या है कि सोसाइटी में अनएम्प्लॉयमेंट की जो व्यवस्था होती है वो संभली होती है, अनएम्प्लॉयमेंट का स्तर बहुत ज़्यादा बढ़ता नहीं है। ठीक है, तो इसीलिए एचआर जो होता है वो सोसाइटी की भी हेल्प करता है एक तरीके से ग्रो करने में। क्लियर है? नेक्स्ट आते हैं नेशनल सिग्निफिकेंस। अब देश की क्या मदद होती है भाई एचआर के होने से, ये भी समझ लेते हैं। Speed up the process of economic growth. अगर आप किसी भी एम्प्लॉई का हंड्रेड परसेंट निकाल लेते हो और ऐसे ही पूरे कंपनी के एम्प्लॉई का अगर हंड्रेड परसेंट निकाल लेते हो, तो सिंपल सी बात है कंपनी को ग्रो करना ही करना है एट एनी कॉस्ट। तो अगर एचआर इस सब काम करने में सक्सेसफुल हो जाता है तो सिंपल सी बात है कंपनी ग्रो करेगी, और कंपनी ग्रो करेगी तो अच्छी बात है ही, फिर कंट्री भी ग्रो करेगी। उसके बाद क्या है, leads to the higher standard of living. और जब लोग अच्छा काम करेंगे तो उनको अच्छी सैलरी मिलेगी, कंपनी ग्रो करेगी, अच्छी सैलरी मिलेगी तो उनकी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी अच्छी हो जाएगी। ठीक है, तो ये फ़ायदा होता है एचआर मैनेजर्स का। अभी तो स्टार्टिंग है, अभी आप एचआरएम के बारे में पूरा पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा कितना इम्पोर्टेंट एक ब्रांच है एचआर, जो कि बहुत लोग नहीं जानते हैं, जिसकी वजह से वो अपना कितना नुकसान करा देते हैं। Thank you students for watching.